Odisha सरकार के फैसले की वजह से राज्य विधानसभा को हाल में आठ बार स्थगित करना पड़ा। ये फैसला है कम छात्रों वाले स्कूलों के मर्जर यानी कि आपस में विलय करने का। Odisha सरकार का कहना है कि ये फैसला छात्रों के हित में है। इसे राज्य में शिक्षा की स्थिति को बेहतर करने के लिए लाया गया है, जबकि विपक्षी दल BJP और कांग्रेस दोनों इसे शिक्षा के अधिकार के खिलाफ बताते हुए इसका विरोध कर रही हैं। क्या है ये फैसला, आइए जानते हैं। Odisha के कुल सड़सठ हजार स्कूलों में से बावन हजार ऐसे हैं जो School एवं जन शिक्षा विभाग के अंतर्गत आते हैं। सरकार ने उन स्कूलों को बंद करने की घोषणा की थी जिनमें 20 से कम छात्र पढ़ने आते थे। हालांकि विपक्ष के भारी विरोध के बाद इस फैसले में थोड़ा सा संशोधन किया गया। अनुसूचित क्षेत्र के स्कूलों के लिए छात्रों की न्यूनतम संख्या 15 और गैर अनुसूचित क्षेत्र के स्कूलों के लिए 20 कर दी गई। अनुसूचित क्षेत्र यानी कि ऐसा क्षेत्र जहां जनजातीय आबादी रहती है, जिन्हें संविधान की पांचवी अनुसूची के तहत अनुसूचित क्षेत्र घोषित किया गया है। Odisha के तीन जिले पूरी तरह अनुसूचित क्षेत्र में आते हैं और नौ अन्य जिले आंशिक रूप से। राज्य के School और जन शिक्षा मंत्री समीर रंजन दास ने कहा, सरकार ने उन्हीं स्कूलों को बंद करने का फैसला किया है जहां पर बच्चों की संख्या पंद्रह से कम है। अगर विधायकों को लगता है कि कोई School नहीं बंद होना चाहिए तो वो मुझे लिखित में सुझाव दे सकते हैं। वे संबंधित कलेक्टर या अन्य अधिकारियों को भी अपनी लिखित शिकायत दे सकते हैं। राज्य में बीस से कम छात्रों की संख्या वाले चौदह हजार तीन सौ बयासी School हैं। इनमें से सात हजार सात सौ बहत्तर स्कूलों के विलय की प्रक्रिया चल रही है। ऐसा करके राज्य सरकार केवल पढ़ाई के माहौल को सुधारने और गुणवत्तापूर्ण शिक्षा प्रदान करने की कोशिश कर रही है। शिक्षा मंत्री समीर रंजन दास ने कहा कि विधानसभा में साढ़े चार घंटे की चर्चा के बाद अनुसूचित क्षेत्रों में स्कूलों के विलय पर निर्णय को बदला गया है। दास ने विपक्ष के उन आरोपों को खारिज कर दिया है कि सरकार राज्य के चौदह हजार स्कूलों को बंद करने की योजना बना रही है। सरकार के जवाब से असंतुष्ट विधानसभा में नेता प्रतिपक्ष Pratap Nayak ने कहा कि शिक्षा प्रत्येक बच्चे का मौलिक अधिकार है, आप इस तरह से School नहीं बंद कर सकते हैं। कांग्रेस विधायक Tara Bahinapati ने Biju Janata Dal सरकार की तुलना British rule से करते हुए आरोप लगाया कि सरकार गांव के बच्चों को शिक्षा के अधिकार से वंचित करना चाहती है। उन्होंने कहा, Biju Janata Dal सरकार ने चौदह हजार स्कूलों को बंद करने का निर्देश दिया है। हम चाहते हैं कि हर School चलना चाहिए। मैंने स्पीकर के सामने स्पष्ट कर दिया है कि अगर School बंद हुए तो मैं सदन के अंदर ही सुसाइड कर लूंगा। मर्जर की ये प्रक्रिया नीति आयोग की सतत कार्रवाई का हिस्सा बताई जा रही है। Odisha सरकार ने मार्च में कम नामांकन वाले स्कूलों को merge करने की अधिसूचना जारी की थी, लेकिन लॉकडाउन की वजह से ये प्रक्रिया लटक गई। नवंबर की शुरुआत में जिला प्रशासन से स्कूलों के विलय की प्रक्रिया शुरू करने में तेजी लाने के लिए कहा गया है। आपके लिए खबर लिखी थी हमारे साथी गौरव ने। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें और यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। देखते रहिए The Lallantop.